जो प्रस्ण है मेरा जनता दल उनाइटेट से अलग होना और नितीज जी से जो मेरा संबंध है उसको लेकर मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि नितीज जी से जो मेरा संबंध अभी तक रहा है वो विशुद्ध राजनितिक संबंध नहीं रहा है 2014 नमंबर में दिल्ली में पहली बार मैं और नितीज जी मिले थे उसके बाद से नितीज जी ने जिस तरह से मुझे अपने साथ रखा है वो किसी बेटे के जैसे ही रखा है और उतने स्ने से मुझे रखा है जो लोग मुझे जानते हैं नितीज जी को जानते हैं जिन्नोंने द में नहीं था उससे पहले उनके साथ प्राम कर रहा था तब भी और कई माइनों में मैं भी उनको अपना पिता तुल्ले ही मांता हूं इसलिए मितीज जी ने जो भी डिसीजन लिया है मुझे पाटी में शामिल कराने का उसके बाद पाटी से निकालने का उनकी सारे फैसलों को मैं सहिर्दे स्विकार करता हूं और उस पर किसी भी तरह का कोई विवाद या कीका टिपनी अभी भी नहीं करना चाहता हूं और आगे भी नहीं करना चाहता हूं ये उनका प्रियोगेटिव है, ये उनका एक अधिकार था और आगे भी रहेगा, वो पार्टी में रखना चाहते थे तो अच्छी बात है, और पार्टी में नहीं रखना चाहते हैं, तो भी ये उनका अधिकार है, इस बात के लिए उनका सम्मान है, मेरे मन में उनके प्रती जो आदर है जो पहले था वो आज भी है और आगे भी वैसे ही रहेगा। अब मेरा जब उनसे इतना अच्छा संबंद रहा है तो कई लोगों को ऐसा लगता है कि आखिर हम लोग में मतवेद किस बात का है। मतवेद के दो कारण रहे हैं और ये कारण पिछले एक महिने दो महिने में नहीं। लोग सभा चुनाओं के समय से ही हम लोग की आपस में ये बात्ची चल रही है। एक जो आइडिलोजिकल पोजिस्निंग को लेकर है। क्योंकि जितना मैं नितीश जी को जानता हूँ और जितनी बात मेरी उनसे होती रही है। उसमें नितीश जी हमेशा ये कहते रहे हैं कि गांधी, जेपी और लोहिया इन तीन को और इनकी बताई हुई बातों को हम नहीं छोड़ सकते हैं। मेरे मन में ये जो दुविधा रही है कि आप जब पूरे बिहार में गांधी जी के बताई हुए बातों को लेकर शीलापट लगवा रहे हैं, यहां के बच्चों को गांधी के विचारों से आउगत करा रहे हैं, उस समय में गोड़से के साथ खड़े हुए लोग या गोड